तो क्या सोच रहे हैं दोस्तों, तो ये बाज़ार की महंगी मिठाई नहीं, ये घर की बनी हुई मिठाई है। जी हाँ दोस्तों, ये मैंने दोनों मिठाई घर पे ही बनाया है और बहुत ही कम चीज़ों से तैयार कर सकते हैं। तो इस त्यौहार इस मिठाई को बना कर देखिए, दोनों का टेस्ट लाजवाब होगा और कोई यकीन नहीं कर पाएगा कि घर की बनी हुई मिठाई है। तो रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर दे। तो वीडियो शुरू करती हूँ। तो इधर हमने ले लिया है दूध की मलाई। तो जी हाँ दोस्तों, ये हमारे घर की दूध की मलाई है। तो फ्रेश दूध की मलाई का ही इस्तेमाल हमें करना है। तो ये करीबन मैंने तीन बड़ा चम्मच के करीब लिया है और अब इसमें हम डालेंगे मिल्क पाउडर। तो जितना हमने दूध की मलाई का इस्तेमाल किया है बस उसका आधा हमें कर लेना है मिल्क पाउडर का। तो आधा से भी मैं थोड़ा सा कम की हूँ क्योंकि ये मुझे बिल्कुल ठीक लग रहा था। और अब इसमें हम डालेंगे दूध। तो बस एक छोटा चम्मच के करीब हमें दूध डालना है और तीन छोटा चम्मच के करीब मैंने मिल्क पाउडर डाला था। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान से एक बार देख ले। तीन बड़ा चम्मच मलाई मैंने इस्तेमाल किया और तीन छोटा चम्मच मिल्क पाउडर और एक छोटा चम्मच के करीब दूध। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया हमने। तो इसे रखते साइड में। तो अब हम नेक्स्ट प्रोसेस की तैयारी करते हैं। तो इधर एक और हमने बोल ले लिया और इसमें अब हम डालेंगे मिल्क पाउडर। तो ये मिल्क पाउडर मैंने लिया है करीबन तीन छोटा चम्मच के करीब। और अब इसमें हम डालेंगे कस्टर्ड पाउडर। तो कस्टर्ड पाउडर हमने लिया है डेढ़ छोटा चम्मच के करीब। तो इसका फ्लेवर को थोड़ा सा चेंज करने के लिए मैंने मिल्क पाउडर का इस्तेमाल किया है। और अब इसमें हम डालेंगे दूध। तो ये हमारी नॉर्मल टेम्परेचर वाली दूध है, तो इसको मैंने उबाल कर बिल्कुल अच्छे से ठंडा कर लिया था। इसके बाद इसमें इस्तेमाल किया है करीबन तीन बड़ा चम्मच के करीब। और अच्छे से ज़रूर मिला लीजिएगा इसे। तो इसे मैंने अच्छे से मिला लिया। तो अब इधर हमने लिया एक पैन और इसमें अब हम दूध को डालकर अच्छे से करेंगे गर्म। तो इधर हमने ले लिया है एक ग्लास के करीब दूध। ये मैंने हाफ लीटर के करीब दूध लिया है और इसे अच्छे से अब हम उबालेंगे हाई फ्लेम पे। तो चलिए इसमें अब हम डाल देते हैं दो कुटी हुई इलायची और डालेंगे कुछ केसर के धागे, जिससे कलर बहुत अच्छा आएगा दूध का। और इन दोनों को अच्छे से मिला लेंगे। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। और देखिए दूध में धीरे धीरे उबाल आना शुरू हो गया है। तो जैसे जैसे दूध में अच्छे से उबाल आना शुरू होने लगेगा तो अब इसमें हम डाल देंगे कस्टर्ड पाउडर और मिल्क पाउडर, जिसको मैंने अच्छे से दूध में मिलाकर रखा था। और इसे डालने के बाद बस कंटिन्यू हमें अच्छे से मिलाना है। तो थोड़ा सा मैंने इसमें पानी का इस्तेमाल किया क्योंकि थोड़ा सा कस्टर्ड पाउडर लगा हुआ था, तो इसमें पानी का इस्तेमाल किया करीबन एक बड़ा चम्मच के करीब। और इसे भी मिलाकर अच्छे से मिला लिया। तो जैसे जैसे ये पकेगी दोस्तों वैसे वैसे इसका देखिएगा थिकनेस बढ़ता ही जाएगा। और इसका फ्लेम बिल्कुल लो कर देना है कस्टर्ड पाउडर डालने के बाद। तो चलिए इसे अच्छे से अब हम मिलाते हैं। बस ध्यान रखिएगा बीच बीच में चलाते हुए रहिएगा वरना ये चिपकने लगेगी। तो अब इधर हमने डाल दिया चीनी। तो चीनी डालने के बाद इसे अच्छे से मिलाएंगे तो कोई यकीन नहीं करेगा, बाहर की महंगी मिठाई से भी ज़्यादा ये टेस्टी सी बनकर तैयार होगी घर पे। तो जितने पैसे में आप इसे बाहर से खरीद के लाइएगा उतने में ये आपके पूरे परिवार के लिए बनकर तैयार हो जाएगी और जिसे खिलाइएगा वो आपकी तारीफ़ें करने से रुकेगा नहीं। तो इधर हमने डाला है नारियल का बुरादा एक छोटा चम्मच के करीब और इसे अच्छे से हमने मिला लिया है। तो चलिए इसे मिलाने के बाद हम गैस को करते हैं बंद और इसे रखते हैं साइड में। और इधर ले लिया हमने ब्रेड। तो रुकिए दोस्तों, ये देखकर आप चौंकिएगा मत कि ये ब्रेड से बनी हुई है तो उतनी टेस्टी होगी या नहीं। तो वीडियो में तो आपने देख ही लिया होगा कि ये कितनी टेस्टी लग रही है, तो एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा। तो इधर पाँच से छः ब्रेड लिया मैंने और इसके जो साइड वाले हिस्से हैं ना, इसे हमें कट करके साइड कर लेना है। तो चलिए इधर एक ब्रेड हमारा थोड़ा सा टूट गया था, तो ये देखिए हमने पाँच से छः ब्रेड ले लिया है और इसके साइड के हिस्से को कट किया है। और दूसरी रेसिपी के लिए इधर हमने और छः पीस के करीब हमने ब्रेड लिया है और इससे भी अब हमें कट करना है। तो बाकी के ब्रेड को मैंने साइड में रखा था, तो एक ब्रेड को मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। तो बस किसी भी कटोरे या इस तरीके के छोटे ग्लास या आप कुकी कटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, इसकी मदद से बस इस तरीके से हमें राउंड राउंड सा कट करना है। और रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को Subscribe करते हुए जाना है। तो बस इसी तरीके से देखिए हमने सभी ब्रेड को कट कर लिया है। और ये जो गोल वाली है इसे अब हमें साइड रखना है और जो लंबी वाली है इसे मैं आपको दिखा देती हूँ कि एक हल्का सा टूट गया था तो उसे साइड में रख लेते हैं। और ब्रेड को हमें इसी तरीके से इस्तेमाल नहीं करना है। बेलन की मदद से हल्का सा इसे इस तरीके से थोड़ा सा हमें बेल लेना है, जिससे ये हल्की सी थोड़ी सी पतली हो जाए और इसके ऊपर जब हम मलाई लगाएं तो ये अच्छे से रोल हो सके, इसीलिए मैंने इसका नाम दिया है रोल मलाई। तो चलिए अब इसके ऊपर हम लगाते हैं अच्छे से हमारी दूध की मलाई। तो बिल्कुल अच्छे से लगाइएगा, जितने अच्छे से लगाइएगा इसका टेस्ट बिल्कुल रिच सा आएगा और काफ़ी ज़्यादा एकदम क्रीमी सा लगेगा। तो चलिए इसे अब हम अच्छे से रोल कर लेते हैं। बस ध्यान से धीरे धीरे हमें रोल करना है और ये जो क्रीम है ना ये साइड से इसे अच्छे से चिपका देगी और आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसे चिपकाने के लिए। तो इधर हमने सभी को देखिए रोल करके रख लिया है। और अब इसके ऊपर हम डालेंगे कस्टर्ड पाउडर वाला मिल्क जो हमने तैयार करके रखा था, इसके ऊपर अच्छे से डाल देंगे। और जब गर्म हो तभी हमें इसे डालना है, तभी ब्रेड अच्छे से सोख पाएगी, वरना ये जैसे जैसे ठंडी होगी ब्रेड अच्छे से सोख नहीं पाएगी। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, इसे हमें ठंडा नहीं होने देना है, हल्का सा गर्म ज़रूर रहे तभी अच्छे से सोखेगी। तो चलिए इसे रखते हैं हम दो मिनट के लिए साइड पे, ताकि ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो सके। और इधर देखिए हमने इधर गोल वाली ब्रेड को ले लिया है, तो इसके ऊपर भी हमें इस तरीके से डाल देना है ये। और डालने के बाद ये जो इलायची है ना इसे साइड कर देना है। तो बस ये ना सोचे कि इसके ऊपर डाल दिया और ये मिठाई तैयार हो गई, नहीं दोस्तों, अभी बहुत कुछ करना बाकी है। तो अब इसके ऊपर फिर से हमने एक ब्रेड को डाला और फिर से ये मलाई हम इसके ऊपर डाल देंगे। तो इसको तो मैं रबड़ी वाली मलाई ही बोलूँगी। तो इसके ऊपर फिर से एक ब्रेड को डाला और अच्छे से इसके ऊपर भी एक बड़ा चम्मच के करीब डाल दिया है मैंने। और अब डालेंगे घर की मलाई, जिसको हमने मिल्क पाउडर के साथ तैयार किया था। बस इसे इसके ऊपर अच्छे से लगा लेना है और इसे भी दो मिनट के लिए रेस्ट पे रख देना है ताकि बिल्कुल अच्छे से सेट हो सके। तो चलिए इसे रखते हैं दो मिनट के लिए साइड पे, जिससे ये अच्छे से सेट हो सके। तो इधर देखिए ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो चुकी है और एक पीस को मैंने साइड कर दिया था। और अब बारी है डेकोरेशन की, क्योंकि जब डेकोरेशन नहीं कीजिएगा तो लोगों को पसंद कैसे आएगी। तो इधर हमने लिया है आलमंड और काजू और इसको मैंने बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था और सभी तरफ देखिए अच्छे से हमने डाल दिया है और इसके ऊपर भी हमने अच्छे से लगाया है और थोड़े से अब हम डालेंगे इसके ऊपर पिस्ता। तो इसको भी मैंने बिल्कुल देखिए छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया था। तो कट तो नहीं किया था, देखा जाए तो मैंने ग्रेट किया था। और अब देखिए ये जो रोल वाली थी इसे भी अब हमने सेट अच्छे से कर लिया है। तो अब इसे बारी है डेकोरेट करने की, तो इसके ऊपर डालेंगे थोड़े से पिस्ता जो हमने ग्रेट करके रखा था। अच्छे से सभी तरफ डालिएगा। तो मार्केट वाली मिठाई देखते हैं ना दोस्तों कि कितने अच्छे से डेकोरेट की हुई रहती है, बस उसी तरीके से हमें डेकोरेट करना है। और साइड में देखिए इधर आलमंड और पिस्ता को मैंने जो कट करके रखा था इधर लगा लेंगे। और रेसिपी अच्छी लगे तो मुझे कमेंट में बताइएगा कि ये मिठाई आपको कैसी लगी है। यकीन मानिए कोई कहेगा ही नहीं कि ये ब्रेड से बनी है। बस आप एक बार अपने मेहमानों को दे कर देखिएगा और बाद में उनसे पूछिएगा कि बताइए ये कैसी बनी है और किससे बनी है, वो यकीन नहीं कर पाएंगे कि ये ब्रेड से बनी हुई है। और थोड़े इधर हमने लिए हैं केसर के धागे और बस इसके ऊपर अब हमने लगा दिया इस तरीके से सूखी हुई रोज़। तो इसको मैंने इसके ऊपर अच्छे से गार्निश किया है। तो अभी एक चीज़ तो बाकी है, तो इधर आप देख रहे हैं ना, तो ये सिल्वर वाली चॉकलेट बॉल है। तो ये मैंने ऑनलाइन से ऑर्डर करके मंगाया था। तो आप इसे मिठाई या केक किसी के ऊपर भी डेकोरेट कर दीजिएगा ना, तो उसमें चार चांद लग जाएगा। तो ये लीजिए अब ये मिठाई बनकर तैयार हो गई है। एक बार ज़रूर इस त्यौहार में बनाकर देखिए। तो इधर देख रहे हैं ना, ये डब्बा मैं ऑनलाइन से ऑर्डर की थी। तो इधर देखिए दोस्तों, इसे अब बारी है कटिंग की। तो चलिए एक बार कट करके दिखाती हूँ। तो देखिए कितना सॉफ्ट सा बना है, बिल्कुल कोई कहेगा ही नहीं कि ये ब्रेड से बना हुआ है। बाहर की महंगी मिठाई से भी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो इस त्यौहार इन दोनों मिठाई को बना कर देखिएगा, कुछ भी बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और जितने में आप बाहर से मंगवाते हैं उतने ही खर्चे में आप घर पे पूरे परिवार के लिए बना सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।